विदेश में पढ़ने का सपना बहुत सारे स्टूडेंट्स का होता है और ना कर पाने का मोस्टली एक ही रीज़न होता है कि हम इतना fees अफोर्ड ही नहीं कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी टॉप पाँच तरीका जिससे आप abroad में free में पढ़ सकते हो या फिर बहुत कम fees के साथ। तो अगर आप अपना बैचलर, मास्टर या पीएचडी करने किसी बाहर की कंट्री में जाना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है। तो सबसे पहले एक चीज़, ट्वेल्थ के बाद ना बाहर पढ़ने के लिए जाना बहुत चैलेंजिंग है, इम्पॉसिबल नहीं है। तो कुछ तरीका जो मैं आपको बताने वाली हूँ आपके लिए भी हेल्प होगा। पर अगर आप मास्टर्स और पीएचडी के लिए या फिर पोस्ट डॉक के लिए जाना चाहते हो तो आपके पास तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिससे आप abroad में free में पढ़ने के लिए जा सकते हो। तो आज का वीडियो, अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखा है, अगर आपने बैचलर्स कर रखा है, अगर आपने मास्टर्स कर रखा है और अगर आपने पीएचडी कर रखा है और उसके बाद की कोई एक स्टडी करने के लिए abroad की किसी एक country like UK, USA, Germany, JAPAN या कोई भी कंट्री जाने के लिए इच्छुक हो तो उस केस में इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना, क्योंकि ये पांच तरीके में से कोई ना कोई एक तरीका आपके लिए ज़रूर काम करेगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला तरीका, ऐसे कंट्री में अप्लाई करो और ऐसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करो जहाँ पे कोई भी ट्यूशन फ़ी ना हो। तो अगर आपको पता नहीं है तो जर्मनी, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड जैसे जगह के जो पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ होते हैं वहाँ पे कोई भी ट्यूशन fees नहीं होती। और इस पब्लिक यूनिवर्सिटी में ऐसा नहीं है कि ख़राब कॉलेजेस होते हैं, ये भी यूनिवर्सिटी टॉप क्लास यूनिवर्सिटीज़ होती है। तो ये सारे कंट्री के पब्लिक यूनिवर्सिटी में जाओ तो आपको ट्यूशन फ़ी ना बहुत कम देना पड़ता है, मतलब ना के बराबर। आपको ना कुछ बस रजिस्ट्रेशन फ़ी पे करना पड़ता है, जैसे कि जर्मनी में आपको बस रजिस्ट्रेशन फ़ी पे करना पड़ेगा। तो अगर आपने पब्लिक यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया तो सबसे पहली बात तो आपका ट्यूशन फ़ी ज़ीरो हो जाएगा। Then आपको बस सोचना है अपने लिविंग कॉस्ट और बेसिक जो खर्चे होते हैं उसके बारे में, तो उसको कवर करने के लिए आप पार्ट टाइम जॉब कर सकते हो। तो जर्मनी में अगर आप पार्ट टाइम जॉब करते हो 600 से 800 यूरो ईजीली आप अर्न कर सकते हो, जिसे आप अपने लिविंग कॉस्ट को बहुत ही ईजीली मैनेज कर सकते हो और ऐसे तरीके से आपका खर्चा बहुत मिनिमल होगा। इसके अलावा आप ऐसे कंट्री के scholarship में भी अप्लाई कर सकते हो। तो ये ऐसे कंट्रीज़ ना बहुत सारे आपको scholarship प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि जर्मनी में मैंने क्या बोला कि पब्लिक यूनिवर्सिटी में आपकी स्टडी पूरी free होगी, बट आपको ना अपना लिविंग कॉस्ट मैनेज करने के लिए, वो दिखाने के लिए ना आपको ना ब्लॉक अकाउंट में पैसे शो करने पड़ते हैं, और जो दस हज़ार यूरो के आसपास होता है, दस लाख के आसपास। लेकिन अगर आपने scholarship के लिए अप्लाई किया, जर्मनी का एक बहुत फेमस scholarship है DAAD scholarship, उस scholarship के लिए अप्लाई किया तो उस केस में आपको ब्लॉक अकाउंट में कोई पैसे दिखाने की ज़रूरत नहीं है और इस scholarship में आपको इनफ पैसे मिल जाएंगे जिससे आप अपना लिविंग कॉस्ट और बेसिक खर्चा भी मैनेज ईजीली कर सकते हो।
अब है मेरा सेकंड तरीका Assistantship. ये अगर आपने ट्वेल्थ के बाद बैचलर्स पढ़ने के लिए सोच रहे हो तो आपके केस में नहीं है, बट अगर आप मास्टर्स, पीएचडी या पोस्ट डॉक के लेवल का कोई भी स्टडी के बारे में सोच रहे हो उस केस में ये आपके लिए है। तो India में भी होता है, तो आपने, आपको पता होगा जैसे कि हम मास्टर्स करते हैं तो हमको ना टी ए शिप करना पड़ता है। तो मेरे केस में लाइक जितने भी अगर आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हो आपको पता होगा कि अगर आप गेट क्वालिफाई करके कहीं से अगर मास्टर्स करते हो तो आपको टीचिंग Assistantship करना पड़ता है। उस केस में आपको स्टाइपेंड मिलता है। मेरे टाइम पे तेरह हज़ार चार सौ पर मंथ मुझे मिलता था और मुझे टी ए शिप करना पड़ता था। तो टी ए शिप में होता क्या है, तो मेरे केस में हम लोग क्या किया करते थे, जितने भी एम टेक के बच्चे थे वो बी टेक का क्लास लेते थे। कुछ, कुछ लोग थ्योरी के सब्जेक्ट का क्लास ले रहे हैं। मेरा क्या होता था, मैं उनका प्रैक्टिकल संभालती थी, तो उनका जितना भी प्रैक्टिकल करवाना पड़ता था, उनके जो एग्ज़ाम के जो पेपर्स होते थे ना वो चेक करना, वो सारा काम हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी। तो इसको बोलते हैं टी ए शिप, टीचिंग Assistantship. हमारे काम की कुछ लिमिट होती थी कि हफ्ते में तीन घंटा करना है, चार घंटा करना है, ऐसा। तो सेम Assistantship आप बाहर के लिए भी अप्लाई कर सकते हो जिस भी कॉलेज में आप अप्लाई कर रहे हो। तो Assistantship में क्या होगा, आपके डिपेंड करता है कॉलेज टू कॉलेज कि आपको कितना घंटा काम करना है। तो कुछ कॉलेज में पंद्रह आवर भी हो सकता है, कुछ बीस घंटे भी हो सकता है। तो आपको पंद्रह से बीस घंटे वीकली काम करना पड़-, पड़ेगा और बदले में आपको ना पैसे मिलेंगे।
Assistantships के काफ़ी सारे टाइप्स होते हैं, जैसे कि graduate assistant, graduate research assistant, teaching assistant, research assistant.
आप जिस भी University में पढ़ने के लिए जाना चाहते हो उनका ऑफिशियल पेज पे चेक करो तो आपको मिल जाएगा कि वो Assistantship प्रोवाइड करती है या नहीं। ये है University of Liverpool का ऑफिशियल पेज जो Assistantship प्रोवाइड करती है। सो, ऐसे ही University के ऑफिशियल पेज से आप अप्लाई भी कर सकते हो।
तो हमारा थर्ड तरीका है Fully funded scholarship के लिए अप्लाई करो। तो ऑलमोस्ट हर एक कंट्री आपको scholarship प्रोवाइड करती है। तो scholarship के ना बहुत सारे टाइप्स होते हैं, पार्शियल फंडेड होता है और फुल्ली फंडेड। पार्शियल फंडेड मतलब जिसके, जिसमें ना आपका सब कुछ कवर नहीं होगा, या तो आपके अकोमोडेशन फ़ी को कवर किया जाएगा या तो आपका tuition fee. But fully funded scholarship का मतलब ये है कि आपका कंप्लीट ट्यूशन फ़ी कवर होता है, आपके रहने का, खाने का, फ्लाइट का, वीज़ा का, हर कुछ कॉस्ट को ये लोग कवर करते हैं, उसको बोलते हैं फुल्ली फंडेड। तो आप जिस भी कंट्री में अप्लाई कर रहे हो ना, उस कंट्री के Fully funded scholarship के बारे में रिसर्च करो और उस scholarship में अप्लाई करो। जैसे कि अगर UK में आप अप्लाई करने का सोच रहे हो तो UK में Fully funded scholarship में सबसे फेमस है Chevening scholarship. ये क्या है, UK में किसी भी University में अगर आप मास्टर्स के लिए अप्लाई करते हो तो इस Chevening scholarship के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। और इस scholarship में टोटल रहना, टोटल खाना, आपके आने जाने का खर्चा, वीज़ा का फ़ी, सब कुछ फ्री है। सेकेंड Fully funded scholarship है UK का
ग्रेट cambridge scholarship. इस scholarship के थ्रू भी आपका पूरा रहना, खाना, पढ़ना सब कुछ फ्री होगा। प्लस अगर आप फैमिली को लेके आते हो ना तो उस केस में आपका फैमिली अलाउंस भी मिलेगा, उनका खर्चा भी कवर करते हैं। तो वैसे ही आप जिस भी कंट्री में जाना चाहते हो, लाइक USA में जाना चाहते हो तो USA के लिए है Fulbright scholarship, उसमें भी बहुत बड़ा अमाउंट कवर होता है, उसमें आपका रहना खाना सब कुछ कवर होता है। उसके बाद अगर जर्मनी में जाना चाहते हो, जर्मनी का DAAD scholarship ऑलरेडी बता चुकी हूँ, वो भी आपका फुल्ली फंडेड है। JAPAN में जाना चाहते हो तो MEXT scholarship, वो भी एक fully funded scholarship है। आप मेरे scholarship वाले प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हो और कुछ नाम मैं ना डिस्क्रिप्शन में भी अटैच कर दूंगी, तो वहाँ से जाके देख सकते हो। अब हमारा फोर्थ ऑप्शन है Indian government scholarship. तो Indian Government में ऐसे बहुत सारे scholarship है जो बस उनके लिए है जो abroad में मास्टर्स, पीएचडी या पोस्ट डॉक पढ़ने के लिए जाना चाहते हो। सो, मेरे लिस्ट में सबसे फर्स्ट scholarship है national overseas scholarship scheme. तो इस स्कीम के तहत हर साल 125 स्टूडेंट्स को scholarship प्रोवाइड किया जाता है जो भी abroad में मास्टर्स या पीएचडी या पोस्ट डॉक के लिए पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं। तो इस scholarship के बेनिफिट्स क्या है वो पहले देख लेते हैं। सबसे पहले आपका फुल्ली ट्यूशन फ़ी कवर होगा। तो अगर आप UK जा रहे हो, USA जा रहे हो, किसी भी कंट्री जा रहे हो, तो आपका जो भी fees है ना तो वो फुल्ली कवर्ड है। सेकेंड, आपको ना रहने के लिए हर सालाना आ, कुछ अमाउंट देंगे। तो अगर आप UK में पढ़ने के लिए आते हो उस केस में आपका है 9,900 पाउंड्स, और अगर आप USA जाते हो तो उस केस में 15,400 USA डॉलर। ये आपको एनुअली आपके रहने का खर्चा Indian Government के साइड से आपको मिलेगा। उसके बाद आपको मिलेगा मेडिकल इंश्योरेंस, वीज़ा का आपका फ़ी और फ्लाइट का भी आपका कवर होगा। तो ये एक बहुत ज़्यादा अच्छा scholarship है, लेकिन इस scholarship के लिए हर कोई अप्लाई नहीं कर सकता। इस scholarship के क्राइटेरिया यही है कि सबसे पहले तो आप एससी में होने चाहिए। तो ये scholarship बस शेड्यूल कास्ट लोगों के लिए है, बाकी जनरल कैटेगरी और दूसरे कैटेगरी वाले आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। और आपके फैमिली का इनकम कम होना चाहिए। उसके बाद आपका जो प्रीवियस एजुकेशन है उसमें आपका परसेंटेज अच्छा होना चाहिए। सो लाइक अगर आप यूएस या UK में मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके बैचलर का परसेंटेज सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, और अगर आप पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके मास्टर का परसेंटेज सिक्सटी या उसके ऊपर होना चाहिए। तो आप इस scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इस scholarship का एप्लीकेशन का प्रोसेस और जितने भी डॉक्यूमेंट की नीड होगी वो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूंगी। बट अगर आप चाहते हो कि मैं इसका फुल वीडियो बनाऊं तो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं फुल वीडियो लेके आ जाऊंगी। तो Indian scholarship में सेकेंड scholarship है Jn Tata endowment scholarship. तो ये एक ना पार्शियल scholarship है, पार्शियल भी नहीं कह सकती हूँ, बट ये scholarship ना एक लोन के जैसा है। मतलब वो आपको पैसे तो देंगे बट आपको ना रीपे करना होगा। तो इस scholarship का अमाउंट है एक लाख से लेके दस लाख, ये आपके ट्यूशन फ़ी को कवर करेगा। लेकिन एक बार अगर आपकी पढ़ाई हो जाए हो जाए तो उसके बाद आपको कुछ परसेंटेज वापस करना होगा Indian Government को। अब बात करते हैं पांचवा तरीका। पांचवा तरीका क्या है? तो पांचवा तरीका है Work-study program। तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऑफर करती है Work-study program, जिसके थ्रू आप ना आ, काम करने के लिए एलिजिबल होते हो। हर एक यूनिवर्सिटी में अप्लाई नहीं कर सकते, आप बस उतने ही यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हो जो ये प्रोग्राम ऑफर करती है। तो इस प्रोग्राम के थ्रू आप एलिजिबल होते हो ज़्यादा टाइम काम करने के लिए, तो उस घंटे को काम करके आप पैसे अर्न कर सकते हो।
Work-study program international students के लिए काफ़ी लिमिटेड है। फेडरल Work-study program जो कि काफ़ी पॉपुलर है बट ओनली USA सिटीजन्स के लिए है। मुझे मिला है University of Waterloo work study program. ये सारे वर्क के ऑप्शन हैं और ये रही एलिजिबिलिटी। तो आप ऐसे ही अपनी यूनिवर्सिटी को चेक करो और उनके पेजेस में आपको मिल जाएगा कि वो Work-study प्रोवाइड करती है या नहीं।
इस केस में आपका कंप्लीट free study तो नहीं होगा, बट आप अपना बहुत सारा एक्सपेंस ना इससे कवर कर सकते हो और बहुत कम पैसे में आप स्टडी कर सकते हो। तो अगर आपको किसी भी एक सेक्शन का डिटेल वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ और अपने फैमिली वालों के साथ ज़रूर शेयर करना। मैं मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.